BPSC TRE 2023 की परीक्षा में पेपर के स्टैंडर्ड को देख करके बहुत सारे अभ्यर्थी परेशान हैं कि उनका कट ऑफ मार्क क्लियर नहीं हो पाएगा या फिर क्वालिफाइंग मार्क तक वो नहीं पहुंच पा रहे हैं। तो उस कंडीशन में आयोग के द्वारा कुछ जानकारी दी गई है जो कि आपके लिए राहत भरी खबर हो सकती है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज और आप देख रहे हैं career bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। जैसा कि आपको ज्ञात होगा, ऑफिशियल नोटिफिकेशन में क्वालिफाइंग मार्क्स से रिलेटेड चीज़ें स्पष्ट की गई थी कि कैटेगरी वाइज कितना क्वालिफाइंग मार्क्स होगा, जिसको बाद में बीपीएससी आयोग ने एक नोटिफिकेशन के माध्यम से संशोधित किया कि अगर हमारे पास कैंडिडेट्स अवेलेबल नहीं होते हैं तो हम क्वालिफाइंग मार्क्स को रिड्यूस करने यानी कि रिलैक्स्ड करने पर भी विचार करेंगे। उसी के क्रम में बीपीएससी के अध्यक्ष के द्वारा आज दिनांक 25 अगस्त 2023 को सुबह चार बज के अट्ठाईस मिनट पर एक ट्वीट किया गया है जो कि क्वालिफाइंग मार्क्स से रिलेटेड है। आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। देखिए, the T R T R E candidates are reminded that qualifying cut off shall be stand relaxed to select candidate up to 75% of vacancy oblique number of candidate whichever is less. यानी कि कहा यह जा रहा है कि क्वालिफाइंग जो मार्क्स होगा उसको रिलैक्स किया जाएगा, उसको डाइल्यूट किया जाएगा। जितनी भी वैकेंसीज है, जैसे प्राइमरी के लिए अस्सी हज़ार के आसपास वैकेंसी है तो उसका पचहत्तर प्रतिशत यानी कि साठ हज़ार बच्चों को एनी how हमें सेलेक्ट करना है, ये आयोग कह रहा है। उसके लिए हम क्वालिफाइंग मार्क्स जो है उसको रिलैक्स करेंगे, यानी कि जो पहले तय किया गया था वो नहीं रहेगा। 75% सीटों को हर हाल में भरने के लिए यहाँ पर प्रतिबद्धता बताई जा रही है, यानी 60,000 सीटों को कम से कम भरा ही जाना है, इसलिए, इसलिए वो क्वालिफाइंग मार्क्स को कम करेंगे। तो जिनका भी आ, पेपर अच्छा नहीं हुआ है वो परेशान ना हो, क्वालिफाइंग मार्क्स कम होने वाला है। ठीक है, चलिए इसके बाद से बात करते हैं ऐसे अभ्यर्थी जिनका आ, जो बायोमेट्रिक अटेंडेंस था वो नहीं लगा था, उसके संबंध में दूसरे नंबर पॉइंट में इनके द्वारा कहा गया, देखिए, facial recognition system is being used, as such they are advised not to react behave in way which may go against them. यानी कि फेशियल रिकॉग्निशन सिस्टम को यूज किया जा रहा है, इसलिए अभ्यर्थियों को सुझाव ये दिया जाता है कि कोई भी ऐसा कृत्य ना करे जो कि उनके अगेंस्ट में हो, जो कि उनके विरुद्ध में हो। बहुत सारे सेंटर्स पर ये अभ्यर्थी क्लेम कर रहे हैं कि उनका जो बायोमेट्रिक अटेंडेंस है वो नहीं हुआ है, तो आप सब इसके संबंध में आयोग को ज्ञापन दे सकते हैं। बहुत सारे भारी संख्या में ऐसे अभ्यर्थी क्लेम कर रहे हैं कि उनके सेंटर पर इस प्रकार का कोई भी अटेंडेंस नहीं हुआ है, तो निश्चित तौर पर यहाँ पर सेंटर की गलती है, उसकी खामियाजा अभ्यर्थी थोड़ी भुगतेंगे। तो यहाँ पर जाकर के आप आयोग को ज्ञापन दे सकते हैं कि इस इस सेंटर पर हमारे फेशियल एक्सप्रेशन को या फिर हमारे बायोमेट्रिक अटेंडेंस को नहीं लिया गया है, तो उन सभी चीज़ों को किस प्रकार से देखा जाएगा, आयोग निश्चित तौर पर इसको क्लियर करना चाहिए और अभ्यर्थी को ज्ञापन जरूर देना चाहिए इसके संबंध में। इसके अलावा 24 तारीख की परीक्षा में जो आपके एडमिट कार्ड पर एक क्यूआर कोड है जिसे स्कैन करके अ-, अ-, अभ्यर्थी का जो भी डिटेल है वो सामने आ जा रहा था, उसमें बहुत सारे अभ्यर्थियों का डिटेल नहीं आ पा रहा था और वो सिस्टम फेल बता रहा था। इसको लेकर भी आज 25 अगस्त 2023 को 7:30 बजे बीपीएससी के आयोग के अध्यक्ष के द्वारा ये ट्वीट किया गया है, आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। इन टीआरई यानी teacher, teacher recruitment examination yesterday when wherever scanning of QR code of admit card failed, roll number was used to retrieve candidate data online, it's normal. कहा यह जा रहा है कि एडमिट कार्ड पर जो क्यूआर कोड था उसे जब स्कैन किया जाता है तो वो फेल बता रहा था, लेकिन उस समय अभ्यर्थी के रोल नंबर के द्वारा अभ्यर्थी का जो डिटेल है वो ऑनलाइन रिट्रीव किया जा रहा था, यानी प्राप्त किया जा रहा था। तो ये प्रक्रिया नॉर्मल है, इसमें घबराने वाली कोई भी बात नहीं है अगर क्यूआर कोड को स्कैन करने पर आपका डिटेल नहीं आ रहा है तो ठीक है। तो ये सब कुछ बातें कही गई हैं बीपीएससी के द्वारा। आप सभी को आपके रिजल्ट के लिए बहुत बहुत ढेर सारी शुभकामनाएं और आज की परीक्षा के लिए बहुत बहुत ढेर सारी शुभकामनाएं। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।